नमस्कार, आप सबका स्वागत है पेबल्स के किचन में। आज हम बनाने वाले हैं पत्ता गोभी आलू की सब्जी बंगाली स्टाइल में, जिसको बंगाली में bandhakopi कहते हैं। चलिए देखते हैं कैसे बनानी है। इसके लिए सामग्री चाहिए बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी, टमाटर, दो टमाटर लगभग लंबे लंबे काटिए, आलू, मटर, हरी मिर्च जो लंबे टुकड़ों में काटी गई है और तेज पत्ता। अब बाकी पांच फोड़न लेना है, जिसमें मेथी, जीरा, काला जीरा, सौंफ और राई का मिक्सचर होता है, जिसको हम पांच फोड़न बोलते हैं। बाकी मसालों में नमक, हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर जो लाल मिर्च पाउडर होती है, और गरम मसाला। और गरम मसाला में हमने दालचीनी, छोटी इलायची और लौंग का मिक्स किया है, लौंग को मिक्स किया है। सब्ज़ी बनाने के लिए तेल और घी। एक कढ़ाई में आप कढ़ाई लीजिए और उसको गरम कर लीजिए। इसमें लगभग दो चम्मच तेल लीजिए और उसको गरम कीजिए और उसी में एक चम्मच घी डालिए, मतलब तेल और घी का मिक्सचर होता है। अब उसमें हम कटे हुए आलू डालेंगे, जिसको हमें यहाँ तलना है या फ्राई करना है। आलू डाल के उसको अच्छे से मिलाइए जब तक वो पक ना जाए। फिर जो एक कटोरी मटर लिया था वो मटर इस पे डालेंगे और अच्छे से मिलाएंगे। एक मिनट के लिए कढ़ाई को ढक लीजिए और पकाइए। उसके बाद बारीक कटी हुई जो पत्ता गोभी है उसको मिलाइए। मिलाने के बाद अच्छे से सबको मिलाइए। आलू, मटर, पत्ता गोभी अच्छे से मिल अच्छे से मिक्स करिए। अब हरी मिर्च जो हमने काट के रखी थी वो मिक्स करिए और अच्छे से मिलाइए। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। ये आप पे भी डिपेंड करता है आपको कितना तीखा चाहिए। जीरा पेस्ट बना लीजिए और जीरा पेस्ट डालिए और स्वाद के अनुसार नमक डालिए।
अब इसको अच्छे से मिलाइए, सारे मसाले सब्ज़ी में मिल जाने चाहिए। दो से तीन मिनट तक इसको ढक के पकाइए। एक ढक्कन रख लीजिए और दो से तीन मिनट तक पकाइए। अब जो हमने लंबे लंबे टमाटर काटे थे उसको डालिए और ये जो टमाटर हैं उसको बीच में रखते हैं और उसके आसपास सब्जी से ढक लेते हैं, जिससे वो आराम से पक जाए। दो से तीन मिनट तक पकाने के बाद आप देखेंगे कि टमाटर गल चुके हैं और टमाटर भी लगभग पक ही चुके हैं। अब सब्ज़ी को अच्छे से मिक्स करिए। अभी जो सब्ज़ी बनी है उसको हम अलग से पहले निकाल लेंगे। एक बोल में आप इस सब्ज़ी को निकाल लीजिए और उसी कढ़ाई में दो चम्मच फिर तेल लीजिए और गरम करिए। अब इसमें पांच फोड़न डालिए, जिसमें हमने पांच प्रकार के मसाले लिए हैं, और तेज पत्ता दीजिए। इसको अच्छे से फ्राई करिए और जो सब्ज़ी हमने निकाल के रखी थी वो सब्ज़ी वापस कढ़ाई में डालिए और ये जो नया बघार बनाया था उसको अच्छे से मिक्स करिए। इसको पूरा पकने के लिए और दो से तीन मिनट तक ढक के पकाइए। अब दो से तीन मिनट के बाद आप एक चम्मच गरम मसाला डालिए और फिर से इसको अच्छे से मिक्स करिए। ये है तैयार हमारी पत्ता गोभी आलू की सब्जी, जिसको बंगाली में bandhakopi बोलते हैं।
तो आपने देखा नए स्टाइल से, बंगाली स्टाइल से कैसे बनानी है पत्ता गोभी आलू की सब्जी या bandhakopi. ये बना के देखिए, ज़रूर आपको पसंद आएगी। हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नए नए व्यंजनों का इंतज़ार कीजिए। नए व्यंजनों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you and keep watching.